मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आइए प्यारे बच्चों, आज हम श्री नागार्जुन जी द्वारा रचित प्रेत का बयान नामक कविता का अध्ययन करते हैं। यह कविता कवि ने परामनोविज्ञान को आधार बनाकर लिखी है। प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम ये जानें कि परामनोविज्ञान क्या होता है। मनोविज्ञान मन की क्षमता और उसकी स्थितियां होती हैं। परा से परे अर्थात मनुष्य के मन का अस्तित्व उसके जीवन के साथ है, मृत्यु के बाद नहीं है। परामनोविज्ञान एक ऐसी विधा है जिसमें वैज्ञानिक तरीकों का उपयोग करने के बाद उस तथ्य का पता लगाया जाता है कि मृत्यु के बाद भी मनुष्य की मनोवैज्ञानिक क्षमताएं बनी रहती हैं अथवा नष्ट हो जाती हैं। तो यहाँ कवि ने एक अध्यापक के प्रेत के माध्यम से यह स्पष्ट करने की कोशिश की है कि स्वतंत्र भारत का अध्यापक जो राष्ट्र निर्माता कहा जाता है, भविष्य के निर्माण का दायित्व जिसके कंधों पर होता है, उसका स्वयं का वर्तमान और भविष्य दोनों ही चौपट होते हैं, अर्थात दोनों सुरक्षित नहीं होते हैं। उसकी आर्थिक स्थिति और उसका मानसिक संतुलन हमेशा संघर्षशील रहता है। यहाँ इस कविता के माध्यम से कवि ने यही उद्घाटन किया है। कविवर इस कविता में धर्मराज से और एक अध्यापक के प्रेत से आपसी संवाद के माध्यम से अध्यापक की बदहाली का, बुरी स्थिति का उद्घाटन कर रहे हैं कि कवि प्रश्न कर रहे हैं, यदि राष्ट्र निर्माता की अवस्था और स्थिति ऐसी है तो वो भला किस प्रकार भविष्य को सुरक्षित कर सकता है जब उसका स्वयं का भविष्य सुरक्षित नहीं है। यहाँ अध्यापक का प्रेत जब मृत्यु के बाद चित्रगुप्त के सामने लाया जाता है, यमराज के सामने लाया जाता है, तो उसकी स्थिति को संवादात्मक तरीके से प्रस्तुत करते हुए कविवर लिखते हैं कि अध्यापक के घर की हालत बड़ी दयनीय है, शोचनीय है। वहाँ अत्यधिक दरिद्रता है, गरीबी है। यहाँ तक कि जब वह यमराज के समक्ष, चित्रगुप्त के समक्ष अपनी स्थिति का उद्घाटन करता है तो वह भी चकित होकर पूछता है कि तुम कहाँ से आए हो? तुम्हारी मृत्यु किस प्रकार हुई? तुम भूख से मरे, अकाल से मरे, बुखार से मरे, कालाजार से मरे, प्लेग अथवा अन्य किसी और महामारी से मरे। प्रेत ने डरते हुए कंपकपाते हुए यमराज के समक्ष बड़े स्वाभिमान के साथ उत्तर दिया, महाराज, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, सच कहता हूँ, क्योंकि हम स्वतंत्र भारत के नागरिक हैं। अब किसी के गुलाम नहीं जो हम डरें। अपना परिचय देते हुए अध्यापक बताता है कि मैं पूर्णिया जिला बिहार का रहने वाला हूँ। मेरी जाति कायस्थ है और मैं पचपन वर्ष से अधिक की आयु का हूँ और मेरा व्यवसाय, मैं एक प्राइमरी स्कूल में अध्यापक था। मुझे केवल तीस रुपए मासिक वेतन मिलता था, जो समय पर प्राप्त नहीं होता था। अनेकों बार तो नौ नौ महीने बिना वेतन के निकल जाते थे और इसी कारण मेरे परिवार में मेरी माँ और मेरे चारों बच्चे वो पहले ही भूख के कारण मृत्यु को प्राप्त हो गए हैं। लेकिन मेरे अंदर जो संघर्ष शक्ति थी उसके कारण मैं अब तक जिंदा था, लेकिन अब मैं भी आपकी शरण में आ चुका हूं। यमराज अध्यापक की इस बात पर यकीन नहीं करते, विश्वास नहीं करते कि वह भूख से ही मरा होगा। उन्हें लगा कि अध्यापक उन्हें भी बच्चा समझकर बहला रहा है, उन्हें भी पढ़ाने आया है। मास्टर के प्रेत ने फिर उनसे कहा, आप मानिए अथवा न मानिए, किंतु सच्चाई यही है। भारत में अनेकों प्रकार की बीमारियाँ प्रचलित हैं, मगर मैं अन्य किसी बीमारी से नहीं, भूख से ही मरा हूँ। अध्यापक ने भाव में, जोश में आकर यह बात कह दी और फिर कुछ सहज भाव से बोला कि जहाँ तक मेरा प्रश्न है, मैंने मरने से पहले कोई भयानक रोग का सामना नहीं किया। मुझे कोई बहुत अधिक पीड़ा नहीं हुई। मुझे तो बहुत समय से पेचिस हो रही थी और मरते वक्त जब पेचिस के दबाव को, रोग को मेरी आंत संभाल नहीं पाई तो मैं मृत्यु को प्राप्त हो गया। स्वतंत्र भारत के स्वाभिमानी और भूख से मरे हुए अध्यापक के प्रेत का यह बयान सुनकर यमराज भी चिंता में पड़ गए, क्या भारत की स्थिति ऐसी है? फिर अध्यापक के प्रेत ने बताया कि जब मैं मां के पेट में था तो मेरा पिता भी भूख की आग में झुलसकर मर गया था। मेरी मां सुखिया ने मुझे जैसे तैसे पाला था। मेरे पिता के गुरु महाराज ने ही कुछ थोड़ी बहुत आर्थिक सहायता की और कुछ संघर्ष के साथ मेरी मां ने मेरा पालन पोषण किया। और तब अध्यापक के प्रेत के दिमाग में वह विभिन्न हथियारों के नाम गूंज रहे थे जो उसके पिता के गुरु महाराज ने उसके झोपड़े के पास से गुजरते हुए दोहराए थे, खुखरी, भाला, गंडासा, बम, तलवार। इस कविता में मूल रूप से एक अध्यापक की दयनीय दशा का और स्वतंत्र भारत की उस तस्वीर का चित्र अंकित करने की कोशिश की गई है, जिस चित्र को उज्जवल रूप देने के लिए विभिन्न स्वतंत्रता सेनानियों ने कठोर संघर्ष किया था कि स्वतंत्रता के बाद मेरे भारत की तस्वीर पूर्ण होगी और यहाँ सभी के पास अपनी अपनी आवश्यकता की वस्तुएं अवश्य होंगी। लेकिन वह सपना पूर्ण रूप से साकार नहीं हो सका। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ कवि यही तथ्य उद्घाटन करना चाह रहे हैं। पद संख्या आठ, जहां तक मेरा अपना संबंध है, सुनिए महाराज, तनिक भी पीर नहीं, दुख नहीं, दुविधा नहीं, सरलता पूर्वक निकले थे प्राण, सह न सकी आंत जब पेचिस का हमला, सुनकर दहाड़, स्वाधीन भारत के भूखमरे स्वाभिमानी सुशिक्षित प्रेत की रह गए निरुत्तर महामहिम नरकेश्वर। प्रसंग, प्रस्तुत पद हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक समकालीन हिंदी कविता में संकलित श्री नागार्जुन जी द्वारा रचित कविता प्रेत का बयान से लिया गया है। संदर्भ, यहाँ कवि नागार्जुन जी परामनोविज्ञान को आधार बनाकर एक अध्यापक के प्रेत और यमराज के संवाद के माध्यम से स्वतंत्र भारत के अध्यापक की दयनीय आर्थिक दशा और उसके उच्च मनोबल का संघर्ष दिखाने की कोशिश की है। और कवि बताते हैं कि अध्यापक अपनी जिजीविषा को इतनी अधिक मजबूत रखता है, इतनी अधिक संघर्षशील होने के बाद भी वहां लेश मात्र भी ठेस नहीं पहुंचने देता और अपने स्वाभिमान और सम्मान की पूर्ण रक्षा करता है। आर्थिक दुर्दशा से जूझते अध्यापक जो स्वयं और उसका परिवार भूखों मरता है, फिर भी वह भूख को न एक समस्या मानते हैं, न एक बीमारी मानते हैं, बल्कि उसे अपने जीवन का एक अनिवार्य अंग अथवा नियति मानकर उसे सहज रूप से स्वीकार करता चला जाता है। यहाँ ऐसी ही स्थिति का उद्घाटन करते हुए कविवर बता रहे हैं कि जब एक अध्यापक भूख से मर जाता है और यमराज के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है और यमराज उससे मृत्यु का कारण पूछते हैं, तो वह उसे अर्थात मृत्यु को भूख का परिणाम नहीं मानता है, बल्कि मृत्यु का कारण पेचिस को बताता है। यहाँ उसी घटना का उल्लेख करते हुए कविवर लिखते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ जहां तक जितना मैं ठीक समझता हूं, मेरा अध्यापक के प्रेत ने अपने लिए प्रयोग किया है, अपना खुद का संबंध रिश्ता है अथवा बात है। सुनिए महाराज कि हे नरक के अधिपति महाराज सुनिए, तनिक भी पीर नहीं, मुझे जरा भी दर्द नहीं हुआ, पीर दर्द तनिक थोड़ा सा भी दुख नहीं, जीवन में किसी प्रकार का कोई दुख नहीं था, दुविधा कोई उलझन नहीं थी, सरलता पूर्वक निकले थे प्राण कि मेरे प्राण बड़ी ही सहजता से बड़ी आराम से निकले, मुझे जरा भी कष्ट नहीं हुआ। सहन सकी आंत जब पेचिस का हमला कि मुझे दस्त लगे और अंत इस झटके को सहन नहीं कर पाई। सुनकर दहाड़ कि इस प्रकार बुलंद आवाज में उत्तर सुनकर स्वाधीन भारत के, स्वतंत्र भारत के भूखमरे भूख से मरे हुए स्वाभिमानी अपने सम्मान के रक्षक सुशिक्षित पढ़े लिखे प्रेत अध्यापक के प्रेत की रह गई निरुत्तर कि यमराज के पास कोई उत्तर नहीं था। महामहिम अधिपति स्वामी सर्वशक्तिमान नरकेश्वर नरक के स्वामी। यहाँ कविवर नागार्जुन जी बता रहे हैं कि जब अध्यापक के प्रेत ने यमराज के द्वारा ये कहा जाना कि तुम भूख से नहीं मरे क्या, तो उन्हें क्रोध आ जाता है और वे क्रोध में यमराज से ही पूछ बैठता है कि आखिर भूख किस बीमारी का नाम है, मैंने तो आज तक ऐसी किसी बीमारी का नाम नहीं सुना। तब उन्हें एहसास होता है कि वो यमराज से बात कर रहे हैं, अतः थोड़े से शांत और कोमल होकर बोलते हैं, जहां तक मेरा अपना संबंध है कि हे नरक के स्वामी महाराज यमराज सुनिए, जहां तक मेरी अपनी बात है, जहां तक मैं ठीक सोचता हूं, मुझे भूख से कोई समस्या नहीं थी, तनिक भी पीर नहीं कि जिस समय मेरे प्राण निकले मेरे शरीर में कोई दर्द नहीं था, कोई पीड़ा नहीं थी और प्राण निकलते हुए भी कोई कष्ट नहीं हुआ, दुख नहीं कि किसी प्रकार का मानसिक अथवा शारीरिक दुख नहीं था, दुविधा नहीं और ना ही मन में किसी प्रकार की उलझन थी। उसके मन में किसी प्रकार की कोई उलझन, कोई कश्मकश, कोई असमंजस नहीं था। सरलता पूर्वक निकले थे प्राण कि वह बताता है कि उसके प्राण बड़े ही सहज रूप से, बड़े ही आराम से निकल गए। सह न सकी आंत जब पेचिस का हमला, कि जब उसकी आंत पेचिस के प्रहार को नहीं सह सकी, अर्थात जब अध्यापक को अत्यधिक दस्त लगे तो वह उस कमजोरी को संभाल नहीं पाए और उनकी मृत्यु हो गई। सुनकर दहाड़ स्वाधीन भारत के भुखमरे स्वाभिमानी सुशिक्षित प्रेत की, कि जब भूख से मरने वाले आत्मसम्मान से भरे अच्छे पढ़े लिखे अध्यापक की प्रेत ने जब इस प्रकार अपनी बात को बड़ी मजबूती से, बड़ी कठोरता से, दृढ़ता से रखा, तो नर्क के अधिपति यमराज निरुत्तर हो गए। उनके पास अध्यापक की बात का कोई उत्तर, कोई प्रश्न नहीं था। अर्थात कवि के कहने का अभिप्राय यह है कि स्वतंत्र भारत का वह भुखमरा, वह स्वाभिमानी और वह पढ़ा लिखा अध्यापक संभवतः पेचिस की बीमारी से पीड़ित था और धन के अभाव के कारण वह अपने पेचिस का इलाज नहीं करा सका और उसे अकाल मृत्यु का शिकार होना पड़ा। आइए बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ कविवर नागार्जुन जी बता रहे हैं कि अध्यापक का प्रेत जब यमराज के प्रश्न के साथ अपने उत्तर को सहमत नहीं कर पाया। अर्थात जब यमराज ने पूछा कि तुम्हारी मृत्यु भूख से नहीं हुई तो अध्यापक ने बड़ी दृढ़ता से, मजबूती से उत्तर दिया कि नहीं प्रभु, मेरी मृत्यु भूख से नहीं हुई, मुझे भूख जैसी किसी बीमारी का नाम ही नहीं पता है। अर्थात एक निर्धन अध्यापक के जीवन में भूख कोई समस्या नहीं, उसके जीवन का सहज हिस्सा है। अतः वह यमराज के प्रश्न का उत्तर देते हुए कहता है कि जहाँ तक मेरा अपना संबंध है, सुनिए महाराज, कि हे नर्क के अधिपति यमराज, जहाँ तक मैं सही समझता हूँ, मेरी अपनी बात है, वहाँ तक यही सही है कि मैं भूख से नहीं मरा हूँ। यकीन कीजिए, जब मेरी मृत्यु हुई, तनिक भी पीर नहीं कि मेरे शरीर में जरा भी दर्द नहीं था, किसी प्रकार का कोई तन मन में दर्द नहीं था, दुख नहीं कि न कोई शारीरिक दुख, न कोई मानसिक दुख, दुविधा नहीं और किसी प्रकार की कोई उलझन नहीं, कोई कश्मकश नहीं, कोई असमंजस की स्थिति नहीं। सरलता पूर्वक निकले थे प्राण कि मेरे प्राण बहुत ही आराम से निकल गए थे। और निकले किस तरह? सह न सकी आंत जब पेचिस का हमला, कि मुझे पेचिस हुआ और मेरी आंत जब उस प्रहार को नहीं सह सकी तो मेरी मृत्यु बड़ी आराम से हो गई। सुनकर दहाड़ स्वाधीन भारत के भुखमरे स्वाभिमानी सुशिक्षित प्रेत की, रह गए निरुत्तर महामहिम नरकेश्वर, कि जब स्वतंत्र भारत के भूख से मरने वाले आत्मसम्मान से भरे हुए पढ़े लिखे अध्यापक की प्रेत ने बड़ी दृढ़ता से, मजबूती से, कठोरता से यह कहा कि मैं महाराज पेचिस से मरा, भूख से नहीं मरा। तो नर्क के अधिपति यमराज को कोई उत्तर उस प्रेत की बात का नहीं सूझा। अर्थात अध्यापक के इस तर्क का यमराज के पास कोई वितर्क नहीं था, कोई उत्तर नहीं था, कोई प्रश्न नहीं था। भावार्थ। अर्थात यहाँ बताना चाहते हैं कि स्वतंत्र भारत के अध्यापक को संभवतः पेचिस की बीमारी थी और वह धन अभाव के कारण अपनी उस बीमारी का इलाज न करा सका और उसे अकाल मृत्यु की भेंट चढ़ना पड़ा। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि स्वतंत्र भारत का अध्यापक जीवन भर अपनी आर्थिक विषमता से जूझता रहता है और आवश्यक खर्चों में भी उसका हाथ हमेशा तंग रहता है। विशेष, यहाँ स्वतंत्र भारत के अध्यापक की दयनीय दशा का वर्णन किया गया है।
व्यंजना शब्द शक्ति है। सरल सहज साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है। व्यंजना शब्द शक्ति है। करुण रस प्रसाद गुण है। मुक्तक छंद, गे शैली और संगीतात्मकता बनी हुई है। यहाँ अनुप्रास, संबोधन, उल्लेख, कारण आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। पद संख्या नौ, माँ के पेट में था, तभी इसका बाप भी झोंक दिया गया उसी आग में। बेचारी सुखिया जैसे तैसे पाल ही लेगी इसे, मैं तो इसे साल साल देख आया करूँगा। जब तक है चलने फिरने की ताकत चोले में तो क्या आगे भी इस कलवे के लिए भेजते रहेंगे खर्चे गुरु महाराज? प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ कवि नागार्जुन जी परामनोविज्ञान को आधार बनाकर यमराज और एक अध्यापक के प्रेत के संवाद के माध्यम से स्वतंत्र भारत के अध्यापक की दयनीय आर्थिक दशा और उच्च मनोबल के संघर्ष का बड़ा सजीव, सटीक और भावपूर्ण चित्रण किया है। यहाँ कविवर बता रहे हैं कि अध्यापक की दशा हमेशा से ऐसी ही दयनीय रही है, निर्धन रही। और इसी तथ्य का उद्घाटन करते हुए कविवर लिखते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ माँ के पेट में अर्थात जन्म से पूर्व तभी उसी समय इसका अर्थात अध्यापक के प्रेत का बाप पिता भी झोंक दिया था उसी आग में कि भूख की आग में ही वह भी मृत्यु को प्राप्त हो गया था, अर्थात भूखों मर गया था इसका बाप भी। बेचारी लाचार सुखिया अध्यापक के प्रेत की माँ जैसे तैसे किसी न किसी तरह पाल लेगी, पालन पोषण कर लेगी इसका। मैं तो इसे साल साल देख आया करूँगा कि मैं तो साल दो साल में एक बार इसे देखने आ जाया करूँगा, जब तक है चलने फिरने की ताकत चोले में, कि जब तक मानव शरीर में मेरे चलने फिरने के लायक शक्ति बची हुई है, तो क्या आगे भी इस कलवे के लिए, तो क्या जन्म के बाद भी कलवे बालक के काला रंग होने के कारण प्राय उसका नाम कलवा रख दिया जाता है। भेजते रहेंगे खर्चे, यानी जीवन की जरूरतों को पूरा करने के लिए खर्चा गुरु महाराज कि जो अध्यापक के प्रेत के पिता के गुरु रहे हैं।
तो उसी प्रसंग की ओर उल्लेख करते हुए शायद यहाँ गुरु महाराज शब्द का इस्तेमाल हुआ है। कविवर नागार्जुन जी यहाँ अध्यापक के प्रेत के और यमराज के संवाद का बड़ा भावपूर्ण चित्रण कर रहे हैं। तो अध्यापक की दयनीय दशा को, अध्यापक के प्रेत की जीवन में जो दयनीय दशा बनी हुई थी उसका वर्णन करते हुए कवि बता रहे हैं कि माँ के पेट में था तभी इसका बाप भी, कि जब यह अध्यापक अपनी माता के गर्भ में था उस समय इसका पिता भी भूख के कारण मर गया था। झोंक दिया गया उसी आग में कि जिस भूख के कारण इसका पूरा परिवार मर गया, यह मर गया, इसका पिता भी इसी भूख की भेंट चढ़ा था। अर्थात वह भी अपने परिवार की आजीविका को ठीक प्रकार से नहीं कमा पाता था। बेचारी सुखिया जैसे तैसे पाल ही लेगी इसे, कि अध्यापक के प्रेत की माँ का नाम सुखिया था कि जब इसका जन्म हो जाएगा तो माता जैसे तैसे मेहनत करके, मजूरी करके इस बच्चे का पालन पोषण कर ही लेगी। मैं तो इसे साल साल देख आया करूंगा कि जब तसल्ली देने के लिए, सांत्वना देने के लिए अध्यापक के पिता के गुरु महाराज आए थे तो उन्होंने यह कहा कि मैं तो साल दो साल में इसे देखने आ जाया करूंगा, जब तक चलने फिरने की ताकत है चोले में, कि मेरा शरीर जब तक चलने फिरने में साथ दे रहा है तब तक मैं आता रहूंगा। तो क्या आगे भी इस कलवे के लिए भेजते रहेंगे खर्चे गुरु महाराज? तो कलवे की मां ने अथवा अन्य लोगों ने संभवतः पूछा हो कि क्या गुरु महाराज इस कलवे के पालन पोषण के लिए आप आगे कुछ खर्चा, कुछ सहायता, आर्थिक सहायता दे पाएंगे? अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि यह अध्यापक जन्म से पूर्व ही इस आर्थिक विषमता के साथ जूझ रहा है और उसी से जूझते जूझते आज मृत्यु का शिकार हो गया है। आइए बच्चों, एक बार फिर हम इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ कविवर नागार्जुन जी अध्यापक के प्रेत के जन्म से पूर्व के जीवन का वर्णन करते हुए बताते हैं कि माँ के पेट में था तभी इसका बाप भी, कि जब यह अध्यापक अपनी माता के गर्भ में था उसी समय इसके पिता भी झोंक दिया गया उसी आग में, कि भूख की आग के कारण मृत्यु का शिकार हो गया। अर्थात वह भी अपने परिवार के पालन पोषण के लिए पर्याप्त आय या धन नहीं कमा पाता था। बेचारी सुखिया जैसे तैसे पाल ही लेगी इसे, कि अध्यापक के प्रेत की माँ का नाम सुखिया, और जब यह बालक पैदा हुआ तो सबने यही कहा कि जैसे तैसे सुखिया मेहनत मजूरी करके अपने इस बेटे को पाल लेगी। मैं तो इसे साल साल देख आया करूँगा कि जो उसके पिता का संरक्षक था या उसका पिता जिसके लिए काम करता था, तसल्ली देने के लिए आया तो उसने यही कहा कि मैं साल दो साल में इन्हें देखने के लिए आ जाया करूँगा। जब तक है चलने फिरने की ताकत चोले में, कि जब तक यह शरीर मेरा चलने फिरने में साथ दे रहा है, तब तक मैं इससे मिलने साल दो साल में आता रहूँगा। तो क्या आगे भी इस कलवे के लिए भेजते रहेंगे खर्चे गुरु महाराज? तो संभवतः वहाँ किसी ने पूछा कि क्या इस बालक के लालन पालन के लिए, इस बच्चे के पालन पोषण के लिए क्या गुरु महाराज कुछ आर्थिक सहायता भेजते रहेंगे? अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि अध्यापक के प्रेत ने जन्म से पूर्व ही इस भूख के साथ संघर्ष करना सीख लिया था, अतः उसे भूख कभी भी न समस्या महसूस हुई और न ही किसी प्रकार की कोई बीमारी। विशेष, यहाँ अध्यापक के प्रेत के माध्यम से स्वतंत्र भारत के अध्यापकों की दयनीय दशा का उल्लेख हुआ है। सरल सहज साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है। करुण रस प्रसाद गुण है। व्यंजना शब्द शक्ति है। मुक्तक छंद गेय शैली और संगीतात्मकता बनी हुई है। यहाँ अनुप्रास, स्मरण, स्वर मैत्री, पुनरुक्ति प्रकाश, पदमैत्री, संबोधन आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। पद संख्या दस। बढ़ आया बुद्धू अपने छप्पर की तरफ़, नाचते रहे लेकिन माथे के अंदर। गुरु महाराज के मुँह से निकले हुए हथियारों के नाम और आकार प्रकार, खुखरी, भाला, गंडासा, बम, तलवार तलवार, बम, गंडासा, भाला, खुखरी। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ। यहाँ कवि नागार्जुन जी परामनोविज्ञान को आधार बनाकर अध्यापक के प्रेत और यमराज के संवाद के माध्यम से स्वतंत्र भारत के अध्यापकों की दयनीय दशा को उजागर कर रहे हैं। यहाँ कविवर अध्यापक के प्रेत के जन्म से पूर्व की घटना को वर्णित कर उनकी आरंभ से दयनीय दशा को, आर्थिक विषमता को दिखाना चाहते हैं। कवि बता रहे हैं कि जब अध्यापक का जन्म हुआ तो उस समय में घर की आर्थिक स्थिति दयनीय थी और अध्यापक का पिता भी भूख से मर चुका था। ऐसे में जो अध्यापक के पिता का संरक्षक था अथवा अध्यापक का पिता जिसके लिए काम करता था, वह अध्यापक के जन्म के अवसर पर वहाँ आया हुआ था और जब तक अध्यापक कुछ बड़ा हुआ, तब तक वह प्राय आता रहता था। उन्हीं का उल्लेख करते हुए कविवर लिखते हैं कि बढ़ आया बुद्धू अपने छप्पर की ओर, कि जब अध्यापक कुछ थोड़ा सा बड़ा हुआ, बालक हुआ तो वह अपनी टूटी फूटी झोपड़ी की ओर आ रहा था। नाचते रहे लेकिन माथे के अंदर, कि उसके दिमाग में वो शब्द घूमते रहे जो उनके पिता के गुरु महाराज ने बोले थे। गुरु महाराज के मुँह से निकले हुए हथियारों के नाम और आकार प्रकार, कि जो पिता के गुरु महाराज ने जिन हथियारों के नाम पुकारे थे और उन हथियारों का रूप, रंग, आकार क्या होता है, उनका प्रयोग किस प्रकार से होता है, वो दिखते कैसे हैं, आदि के शब्द उसके कानों में लगातार गूंज रहे थे। और वो शब्द थे खुखरी, भाला, गंडासा, बम और तलवार। तलवार, बम, गंडासा, भाला और खुखरी। अर्थात कवि कहना चाहते हैं कि बचपन से ही अध्यापक संघर्ष के साथ अपने जीवन को पाता है और वह उसी संघर्ष को जीवन भर करता रहता है। यहाँ कविवर नागार्जुन जी अध्यापक के प्रेत के जीवन के आरंभिक समय का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जब यह अध्यापक बालक था, छोटा था, उसी समय जब अपने घर के छप्पर की तरफ़ आ रहा था तो उसके दिमाग में अपने पिता के गुरु के मुँह से निकले हुए अनेक हथियारों के नाम, उनके आकार प्रकार, रूप रंग और प्रयोग आदि के विषय में लगातार शब्द दिमाग में घूम रहे थे, कानों में गूंज रहे थे और दिमाग उनके साथ संघर्ष कर रहा था। और वो हथियारों के नाम थे खुखरी, भाला, गंडासा, बम और तलवार। अर्थात इन हथियारों के नाम मन मस्तिष्क में गूंजने का अभिप्राय यह है कि एक गरीब आदमी, एक असहाय और लाचार आदमी केवल अपने जीवन का संघर्ष, अपने जीवन की लड़ाई विचारों से अथवा आदर्शों से नहीं लड़ सकता। उसे अपने जीवन में सुविधाओं को प्राप्त करने के लिए, व्यवस्था से लड़ने के लिए हथियारबद्ध भी होना पड़ेगा। उसे व्यवस्था के विरुद्ध हथियार उठाने पड़ेंगे, तभी व्यवस्था बदल सकती है, अन्यथा व्यवस्था ज्यों की त्यों बनी रहेगी।
आइए बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ कविवर नागार्जुन जी अध्यापक के प्रेत के बचपन के घटनाओं का उल्लेख करते हुए बताते हैं कि जब अध्यापक बालक थे तो वह अपने पिता के गुरु महाराज से मिलकर लौट रहे थे और धीरे धीरे अपने घर की छप्पर की ओर, अपनी झोपड़ी की ओर आ रहे थे। लेकिन नाचते रहे, लेकिन माथे के अंदर गुरु महाराज के मुंह से निकले हुए हथियारों के नाम और प्रकार कि उसके मन मस्तिष्क में, उसके दिमाग में अपने पिता के गुरु के द्वारा पुकारे गए हथियारों के नाम, हथियारों के रूप रंग, हथियारों को प्रयोग करने का तरीका आदि अनेक विचार बड़ी तेजी से चल रहे थे। वो शब्द, वो हथियारों के नामों वाले शब्द खुखरी, भाला, गंडासा, बम और तलवार कवि के मन मस्तिष्क को पूरी तरह कचोट रही थी। अर्थात कहने का अभिप्राय यह है कि जो दीनहीन असहाय व्यक्ति है वह अपने जीवन की लड़ाई, अपने जीवन का संघर्ष केवल विचारों से, अहिंसात्मक तरीकों से अथवा शांत भाव से नहीं जीत सकता। उसे अपने संघर्ष में सफलता प्राप्त करने के लिए व्यवस्था के विरुद्ध हथियार उठाने ही पड़ेंगे, तभी व्यवस्था में परिवर्तन संभव है, अन्यथा व्यवस्था ज्यों की त्यों बनकर इसी प्रकार निर्धन को जीवन भर अपनी दरिद्रता से, अपनी निर्धनता से लड़ने को मजबूर करती रहेगी। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि यदि हम व्यवस्था का परिवर्तन चाहते हैं तो उसके विरोध में दृढ़ता से खड़ा होना पड़ेगा। विशेष, यहाँ स्वतंत्र भारत के अध्यापक की दयनीय दशा का उल्लेख किया है और साथ ही साथ ग्रामीण परिवेश में जो संघर्ष में स्थिति बनी रहती है, जो हिंसात्मक रूप उसका धारण कर लिया जाता है, उसका भी कवि ने उद्घाटन किया है। सरल सहज साहित्यिक खड़ी बोली है, व्यंजना शब्द शक्ति है, करुण रस प्रसाद गुण है, मुक्तक छंद गेय शैली और संगीतात्मकता बनी हुई है। यहाँ पर अनुप्रास, मानवीकरण, उल्लेख, पदमैत्री आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। इस पद के साथ प्यारे बच्चों, हमारी यह कविता और आज की कक्षा दोनों समाप्त होती हैं। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। पिछली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आशा है पढ़ा गया विषय आपको समझ में आ गया होगा। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें।
आपका दिन और जीवन मंगलमय हो। इसी शुभकामना के साथ आभार, धन्यवाद।